हेलो फ्रेंड्स, मैं शालिनी और आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही शानदार और मज़ेदार सी रेसिपी। से बनाना आसान तो है ही, साथ ही ये टेस्ट में काफ़ी टेस्टी बनकर तैयार होती है। मतलब आपने आज तक इतनी टेस्टी मिठाई नहीं खाई होगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। आधा कप सूजी ले लीजिए। जितनी सूजी ली है उतना ही हम दही ले लेंगे, यानी आधा कप इसमें दही डाल दीजिए और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आप देखेंगे जो हमारा बैटर है थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है क्योंकि सूजी बहुत जल्दी फूलती है। तो इसमें थोड़ा सा दही का पानी या फिर छाछ डाल दीजिए, यानी दही को पतला कर लीजिए और उसकी छाछ बनाकर तैयार कर लीजिए, फिर इसमें डाल दीजिए। अच्छे से इसे फेंट लेना है लगभग पाँच मिनट। उसके बाद आप इसमें डाल दीजिए थोड़ा सा eno powder. मैंने एक चम्मच eno powder डाल दिया है। अच्छी तरीके से eno powder को मिक्स कर लेंगे और हमारा बैटर हो जाएगा बिल्कुल तैयार। ये देखिए बैटर तैयार है एकदम परफेक्ट। तो इसमें थोड़ा सा मैंने यहाँ पर baking soda डाल दिया है। मिक्स कर लेंगे। मैंने पहले ही इडली के सांचे को घी से अच्छे से ग्रीस कर लिया था। एक चम्मच इसमें बैटर डाल दिया है। बीच में हम थोड़ी सी जगह बना देंगे क्योंकि हमें इसमें कुछ dry fruits stuff करने हैं। तो मैंने यहाँ पर थोड़ी सी chironji, कटा हुआ बादाम, कटा हुआ पिस्ते की कतरन, एक किशमिश और साथ में मैंने यहाँ पर थोड़े से saffron थ्रेड्स लिए हैं। अब हम एक चम्मच बैटर ले लेंगे और इसको अच्छे से कवर कर देंगे। तो जितनी भी स्टफिंग है हम बैटर से अच्छे से कवर कर लेना है। और ये जो हमारी प्लेट्स हैं तैयार हो चुकी हैं, थोड़ा सा टैप कर देंगे, लगा देते हैं इन्हें एक के ऊपर एक। लेकिन जहाँ पर इडली हमने रखी है दूसरी इडली इसके ऊपर नहीं आनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है। गर्म पानी में हम इसे स्टीम करने के लिए रख देते हैं लगभग पंद्रह मिनट के लिए। तो तेज़ आंच पर इसे पंद्रह मिनट के लिए स्टीम करेंगे। जब तक ये स्टीम हो रही है तब तक मैंने यहाँ पर आधा लीटर दूध ले लिया है एक पैन में। तो सबसे पहले तो हम इसे तेज़ आंच पर अच्छे से उबलने देते हैं। ये मैंने एकदम फ्रेश और फुल फैट क्रीम दूध लिया है। तेज़ आंच पर अच्छी तरीके से उबाल लिया है। अब इसमें डाल देंगे हम थोड़े से saffron थ्रेड्स, जिससे इसमें अच्छा सा कलर आएगा। यदि आपके पास saffron थ्रेड्स नहीं हैं तो आप इसकी जगह येलो फूड कलर भी डाल सकते हैं। जब तक हमारा दूध उबल रहा है, थोड़ा सा गाढ़ा हो रहा है, तब तक हम अपनी और तैयारी कर लेते हैं, लेकिन इसे बीच-बीच में चेक भी करते रहेंगे। यहाँ पर मैं इडली को डीमोल्ड कर रही हूँ। मैंने इसे थोड़ा सा ठंडा कर लिया था। ठंडा करने के बाद इसे डीमोल्ड किया, नहीं तो पीछे से चिपकेंगी। ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी इडली बनकर तैयार हुई है। एकदम से छेद दिखाई दे रहा है ना आपको, तो इसका मतलब ये है कि हमारी इडली काफ़ी बढ़िया बनकर तैयार हुई है, एकदम फ्लफी। ये देखिए, अब मैंने थोड़ा सा यहाँ पर दूध ले लिया है। दूध में हम इसको थोड़ा सा डिप करेंगे और तुरंत से इसको बाहर निकाल लेंगे, नहीं तो जितना भी एक्स्ट्रा दूध है आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। एक बर्तन में इन्हें सेट करते जाएं। फ्रेंड्स, ये वाली जो रेसिपी है राजस्थान पत्रिका में भी प्रकाशित हो चुकी है। आप लोगों की डिमांड के कारण ही इसकी वीडियो मैंने तैयार की है। दो बड़े चम्मच यहाँ पर मिल्क पाउडर ले लीजिए। थोड़ा सा इसमें गर्म पानी डालिए, क्योंकि यदि आप ठंडे पानी में मिल्क पाउडर को घोलेंगे तो इसमें गुठले पड़ जाते हैं। इसलिए गर्म पानी में इसे घोलें, अच्छी तरीके से मिक्स कर लें और उसके बाद जो हमारा दूध गाढ़ा हो रहा है तुरंत से हम इसमें डाल देंगे। डालने के बाद इसे तुरंत से चला दीजिए और थोड़ी ही देर में देखेंगे कि दूध गाढ़ा होना शुरू हो गया है। ये देखिए दूध गाढ़ा हो गया है। तब इसमें स्वाद अनुसार चीनी मिला दीजिए। मैंने लगभग यहाँ पर चौथाई कप चीनी डाली है। चीनी को अच्छी तरीके से घुलने देते हैं। केसर ने भी देखिए कितना बढ़िया कलर छोड़ दिया है, काफ़ी बढ़िया सा कलर आ गया है। और दूध की जो क्रीम है वो हमारी तैयार हो चुकी है। देखिए कितना थिक हो गया है। यदि आप चम्मच पे लेंगे तो चम्मच पर आपको ये चिपका हुआ दिखाई देगा। देखिए मैं चम्मच से दिखा रही हूँ, ये देखिए चम्मच पे आपको लगा हुआ दिखाई दे रहा है। तो बिल्कुल इतना ही हमें थिक चाहिए, बहुत ज़्यादा इसको गाढ़ा मत कर लीजिएगा वरना जो हमारी सौगी इडली हैं वो एकदम से इसे पी लेंगी और जो पतला जो हमें क्रीमी टेक्सचर चाहिए वो नहीं मिलेगा। इसे ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद ही आप इन इडली के ऊपर डालिए। ये देखिए बहुत ही यम्मी सी हमारी रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है। फ्रेंड्स, आप लोगों को ये रेसिपी काफ़ी पसंद आई थी। काफ़ी लोगों ने डिमांड किया था कि आप इसकी वीडियो अपलोड करें, तो मैं इसकी वीडियो अपलोड कर रही हूँ। और यकीन मानिए बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। यानी आपके पास दो चूल्हे हैं तो आप एक फ्लेम पर आप इडली बनाकर तैयार कर लीजिए और दूसरे पे गाढ़ा दूध रखने के लिए रख दीजिए, तो पंद्रह मिनट में ये रेसिपी तैयार हो जाती है। ऊपर से गार्निश कर दीजिए थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट से, जैसे मैंने यहाँ पे पिस्ते और बादाम की कतरन डाली है, थोड़े से saffron थ्रेड्स डाल दीजिए, तो एकदम यम्मी सी रेसिपी बनकर तैयार हो जाएगी, फटाफट से बनने वाली। यानी आपको रसमलाई का ये स्वाद याद दिला देगी। तो आप ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा। बहुत ही जल्दी से बनने वाली ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी घर में। और देखिए मैं आपको इसे काट करके दिखाऊंगी कि ये काट करके अंदर से कैसी लगती है, क्योंकि अंदर जो इसकी स्टफिंग है वो देखने में बहुत अच्छी लगती है और खाने में भी काफ़ी अच्छा टेस्ट देती है। ये देखिए कितनी सॉफ्ट है, है ना, कितनी बढ़िया एकदम से, मतलब आपको कहीं नहीं लग रहा होगा। मैंने बहुत हल्के से चम्मच इसमें डाली है और काफ़ी जल्दी से ये टूट रही है। और इसकी खास बात यह है कि जब आपने इसे बनाया है उसी दिन आप इसे तुरंत से खा लीजिए, यानी आपको रखने की ज़रूरत नहीं है। ये ताज़ा ताज़ा ही काफ़ी tasty लगती है। तो ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा। आज की आपकी रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। यदि रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करना। फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल shalini jain को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। ये देखिए कितनी बढ़िया स्टफिंग लग रही है, तो ज़रूर से बना के एंजॉय करना। फ्रेंड्स, इसी तरह नई रेसिपी में आपके साथ फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए thank you, bye bye.